Hello and welcome back once again in another session of Microeconomics. हमने प्रोड्यूसर से रिलेटेड दो मेन टॉपिक्स अभी तक कवर किए हैं। एक किया है प्रोडक्शन फंक्शन और दूसरा हमने किया था लॉज ऑफ प्रोडक्शन से related. So let's move on to another chapter which is again related with the producer. मतलब प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम आज एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो कि है Concept of cost, लागत की धारणाएँ। देखो, आज का जो हमारा ये सेशन रहेगा वो बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल सा है। वैसे तो रिलेटिवली आगे वाले सेशंस भी आसान ही बना देंगे हम। आज हम सिर्फ मीनिंग और लागत किस रूप में स्टडी की जा सकती है, सिर्फ हम आज ये दो टॉपिक्स ही स्टडी करेंगे। तो देखते हैं लागत का मतलब क्या होता है। देखो, आप फेमिलियर हो कॉस्ट वर्ड से, आपको पता होगा कि लागत को क्या कहते हैं, मतलब लागत का मीनिंग क्या है। A firm uses various factor inputs, that is factors of production. देखो, हमने जो प्रोडक्शन फंक्शन का चैप्टर किया था उसमें हमने समझे थे कि फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या होते हैं, जो किसी भी फर्म में प्रोडक्शन करने के लिए इनपुट्स की फॉर्म में इस्तेमाल किए जाते हैं। उन सभी आगतों को, उन सभी इनपुट्स को हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कहते हैं। ठीक है, तो the amount paid against these inputs, इन्हीं आगतों के अगेंस्ट, इन्हीं आगतों का इस्तेमाल करने के लिए हम जो भी अमाउंट पे करते हैं उसे ही एक्चुअली प्रोडक्शन कॉस्ट या सिंपली कॉस्ट कह दिया जाता है। तो एक फर्म वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए विभिन्न उत्पादन के साधनों यानी कि आगतों का प्रयोग करती है। इन आगतों पर किए गए खर्च को ही उत्पादन लागत या साधारणतः लागत कहा जाता है। तो मुझे लगता है, मुझे उम्मीद है कि बेसिक मीनिंग जो कॉस्ट का है वो आपको समझ आ गया। अब हम देखते हैं what are the various forms of cost, यानी कि कौन कौन से विभिन्न रूप हैं। देखो, ध्यान देना, ये टाइप्स ऑफ कॉस्ट नहीं है, ये सिर्फ कॉस्ट के ही अलग अलग रूप हैं। मतलब हम लागत को कौन कौन से अलग अलग शब्दों में एक तरीके से अलग अलग अर्थों में बुला सकते हैं कि ये भी एक लागत है और ये भी एक लागत है। तो सबसे पहली लागत जो हमारे पास है, सबसे पहला रूप जो हमारे पास है वो है Real Cost, यानी कि वास्तविक लागत। अब देखो, जिसको ये मीनिंग समझ में आ गया तो बहुत ही आसान है। It refers to the pain, discomfort and disutility involved in supplying the factor services by their owners. मतलब जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के ऑनर्स हैं, मालिक हैं, एक्चुअली फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को पोजेस करते हैं, उन्हें फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करते वक्त, सप्लाई करते वक्त जिस पेन का, जिस डिस्कम्फर्ट का, जिस डिसयूटिलिटी का सामना करना पड़ता है, उसे हम Real Cost कहते हैं। तो यह वह लागत है जो साधनों के स्वामियों द्वारा उनकी सेवाओं की पूर्ति करने में जो कष्ट सहना पड़ता है, जो दुख सहना पड़ता है या जो परेशानी सहनी पड़ती है, उसे हम Real Cost कहते हैं, उसे हम वास्तविक लागत कहते हैं। ठीक है, देखो बहुत ही सिंपल सी एग्जाम्पल। मान लो आपके घर में, मैं पहले घर के एक एग्जाम्पल दूँगी। मान लो आपके घर में आपके लिए आपके एल्डर्स में से कोई भी खाना बनाता है, आपकी मदर है या कोई और, अगर वो खाना बनाते हैं आपके लिए तो किचन में उन्हें खड़े रहकर खाना बनाना पड़ता है, तो कोई भी बॉडी एक वगैरह हो सकता है उन्हें। जो गर्मियों के मौसम में, समर सीजन में उन्हें स्वेटिंग वगैरह होता है, तो वो ये सब चीजें, ये डिस्कम्फर्ट, वो बॉडी एक होना या वो स्वेटिंग होना, स्पेशली टाइम निकाल पाना कुकिंग के लिए, तो वो सब क्या कहलाया जाएगा, वो Real Cost कहलाया जाएगा। कि मतलब फिजिकली हमें क्या सहना पड़ा है, हमारी बॉडी को, हमारे शरीर, शरीर को क्या पेन या डिस्कम्फर्ट सहना पड़ा है, उसे हम Real Cost कहते हैं। सेम इसी तरीके से अगर हम एक फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो उसके फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को, यानी कि जैसे लेबर अगर काम कर रही है फैक्ट्री में, तो लेबर को जो पेन डिस्कम्फर्ट सहना पड़ता है वो Real Cost कहलाई जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि Real Cost का क्या मतलब है वो आपको समझ में आया। आप देखो सेकंड में जो आपको बताऊँगी वो हमने पहले डिस्कस किया हुआ है, जब हमने Central Problems of an Economy discuss की थी, तब हमने ये Opportunity cost वाला कंसेप्ट यानी कि अवसर लागत वाला कंसेप्ट किया हुआ है, और कुछ इस तरह की ही लाइन मैंने उस वक्त भी लिखी थी, Opportunity cost is an opportunity lost, अवसर लागत सर्वश्रेष्ठ अवसर का त्याग है। वैसे तो देखो नॉर्मल तो यही है कि अवसर लागत अवसर का त्याग है, लेकिन हमने क्या किया हुआ है, नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव की लागत, तो अवसर लागत, इसलिए मैंने यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ वर्ड और ऐड कर दिया कि अवसर लागत सर्वश्रेष्ठ अवसर का त्याग है। तो मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि काइंडली Opportunity cost की डिटेल के लिए वो वीडियो जरूर रेफर कीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक जरूर मिलेगा जिसमें मैंने आपको Opportunity cost ऑलरेडी डिटेल में समझाया हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे कि कौन सी लागत है।
अब देखिए, अब नेक्स्ट है हमारे पास Explicit Costs, यानी कि स्पष्ट लागतें। These are those payments which a firm makes to the outsiders for their services and goods. मतलब वो सभी भुगतान जो एक फर्म बाहरी व्यक्तियों को सेवाओं और वस्तुओं के अगेंस्ट पे करती है, वो सारी की सारी आउटसाइडर्स को पे करने वाली कॉस्ट्स को हम Explicit cost which are paid to the externals, ठीक है, तो वो सारी की सारी Explicit Costs कहलाई जाती हैं। अब एग्जाम्पल की फॉर्म में अगर हम समझें तो देखो, रॉ मटेरियल हम किसी बाहर वाले से खरीदते हैं, तो इसलिए सप्लायर को किया जाने वाला भुगतान क्या कहलाया जाएगा? कच्चे माल के लिए हमने जो भुगतान किया है वो क्या कहलाया जाएगा? वो हमारे लिए Explicit Cost यानी कि स्पष्ट लागत कहलाया जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से देखो, हमने कोई लोन लिया हुआ है तो उस ऋण पर हमें ब्याज भी तो देना पड़ेगा ना, तो इसलिए अगर हम वो इंटरेस्ट बाहर वालों को पे कर रहे हैं लोन पर जो, तो उसे हम क्या कहेंगे? Explicit Cost कहेंगे। अब देखो, बिल्कुल इसके ऑपोजिट हमारे पास एक है, वो है Implicit Cost. इसे बहुत ही ध्यान से समझना क्योंकि कभी-कभार बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते होते हैं। तो देखो, Implicit Cost क्या है? निहित लागतें। Implicit costs are the costs of self-owned and self-supplied factors of production. Actually, it is the opportunity cost. अब देखो, फिर से मैं कहूंगी, अगर आपने अभी भी Opportunity cost नहीं समझा है तो काइंडली प्लीज जरूर पहले वो जरूर चेक कीजिए। Opportunity cost है ये किसकी? सेल्फ एम्प्लॉयड रिसोर्सेज की। जो रिसोर्सेज एक प्रोड्यूसर खुद लगा रहा है, जो उसके खुद के द्वारा सप्लाई किए हुए हैं, उन रिसोर्सेज के अगेंस्ट जो उसे कॉस्ट बियर करनी पड़ती है, जो उसे नुकसान सहना पड़ता है, जो उसे भुगतान करने पड़ते हैं, या वो जो नहीं कमा पाता है उनके जरिए, वो सारी की सारी Implicit Costs होती हैं, निहित लागतें होती हैं। निहित लागतें स्वयं के स्वामित्व व स्वयं के द्वारा लगाए गए साधनों की लागतें होती हैं। ठीक है, खुद के द्वारा आ गया ना इसमें दोनों का कंसेप्ट कि खुद की ही उसके पास खुद के वो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, जैसे हमारे पास डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होता है कैपिटल, एक होता है लैंड, एक होता है लेबर और एक होता है एंटरप्रेन्योर। यही बेसिक हमने फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन समझे हैं ना। तो मान लो एक प्रोड्यूसर जो है वो अपनी कैपिटल और अपनी ही लैंड, उसकी जमीन भी पड़ी थी, तो उसने ये दो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन खुद के अपने बिजनेस में यूज कर लिए, ठीक है, खुद ही वो एंटरप्रेन्योर भी है। तो अब देखो यहां पर क्या है, निहित लागतें, मैंने अभी अभी क्या कहा, स्वयं के स्वामित्व और स्वयं के द्वारा लगाए गए साधनों की लागतें हैं। इसका मतलब जैसे मान लो अगर वो कैपिटल और लैंड अपनी खुद की यूज कर रहा है अपने बिजनेस में, तो इन दोनों के अगेंस्ट उसे जो अवसर लागत सहनी पड़ेगी वो एक्चुअली उसकी Implicit Cost कहलाई जाएगी। अब देखो हम नाम देखेंगे कि वो कौन सी हैं जो अवसर लागत की फॉर्म में यहाँ पर आएंगी। देखो एक है इंटरेस्ट और एक है रॉयल्टी, ये इसकी एग्जाम्पल है। कैसे है अब ये ध्यान से समझना। देखो कैपिटल मैं अपने ऊपर लेकर चलूंगी, मान लो मैं अपने बिजनेस में अपनी खुद की वो कैपिटल इन्वेस्ट ना करती, मतलब मैं बिजनेस ना शुरू करती अपना, तो मैंने जिस पैसे को एज अ कैपिटल अपने बिजनेस में लगाया वो एक्चुअली मेरे बैंक अकाउंट में ही पड़ा हुआ होता। मैंने उसकी कोई एफ डी आर डी या कुछ इस तरीके की कोई सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट हम मैंने की होती, तो उस इन्वेस्टमेंट पर मुझे क्या मिल रहा होता, ब्याज। ठीक है, अब अगर मैंने नहीं इस तरह से सेव कर कर रखा, मैंने नहीं कहीं इन्वेस्टमेंट की, मैंने उसे अपने बिजनेस में लगा दिया, मैंने इन्वेस्टमेंट तो की लेकिन किसी बाहर और रिसोर्सेज में करने की बजाय मैंने अपने बिजनेस में उसे इन्वेस्ट कर दिया, तो मुझे उस पैसे पर बाहर से कोई इंटरेस्ट नहीं मिल रहा। I am deprived of, मुझे उस चीज की कमी आ रही है जो मुझे मिल सकता था लेकिन मुझे नहीं मिल रहा है, तो ये मेरा वो अवसर है जो मैंने गवा दिया, तो यही मेरी अवसर लागत हो गई। और इस तरह की कॉस्ट को हम कौन सी कॉस्ट कहते हैं, Implicit Cost, यानी कि निहित लागतें। तो मुझे उम्मीद है कि ये समझ में आ गया। अब समझो दूसरी एग्जाम्पल, रॉयल्टी, लगान। देखो लैंड, लैंड मैंने अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर दी, एम्प्लॉय कर दी एक तरीके से। तो अगर मैं लैंड अपना बिजनेस ना शुरू करती, मेरी वो लैंड पड़ी होती, मैं उस लैंड को या तो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज कर लेती अगर कर सकती तो, ठीक है। अगर वो एग्रीकल्चर के लिए अवेलेबल नहीं है तो मैं उस लैंड पर कुछ और कंस्ट्रक्शन करके कर कर अगर छोटा मोटा कोई मकान बनाकर मैं उसे रेंट पर दे देती तो मुझे लगान या रेंट मिलता, रॉयल्टी मिलती। तो इसका मतलब ये भी फिर से वो अवसर है जो मुझे नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि मैंने वो लैंड अपने बिजनेस के लिए यूज कर ली। तो इसलिए इस तरह से, इस तरह की लागतें जो हम अवसर खो बैठेंगे वो वाली लागतें हमारी Implicit Cost कहलाई जाएंगी। तो मुझे उम्मीद है कि ये कॉस्ट भी आपको समझ में आ गई। अब देखते हैं कि हमारे पास और क्या बचता है।
एक लास्ट फॉर्म जिसे कवर किया जाता है वो है Monetary Cost या मनी कॉस्ट। मनी कॉस्ट या Monetary Cost. देखिए Monetary Cost यानी कि मौद्रिक लागत, ये क्या है? It is the sum total of all the monetary payments which are made to the factors of production engaged in the production of a commodity. चाहे वो हमने खुद के लगाए हैं, चाहे वो हमें बाहर से किसी को पे करना पड़ रहा है। तो इसलिए इस तरह की लागतों को जिन्हें हम स्पेशली मनी की फॉर्म में मेजर भी कर सकते हैं और मनी की फॉर्म में हम पे भी कर रहे हैं, तो इस तरह की लागतों को मौद्रिक लागत कहा जाता है, Monetary Cost कहा जाता है। किसी वस्तु की एक निश्चित मात्रा का उत्पादन करने के लिए उत्पादन के साधनों को जो समस्त, संपूर्ण, पूरा, सम टोटल मौद्रिक भुगतान करना पड़ता है उसे मौद्रिक उत्पादन लागत कहते हैं। ठीक है, जैसे रॉ मटेरियल के लिए हमने सप्लायर को पेमेंट की, जैसे लेबरर को हमने वेजेस पे की, या अगर हमारा ऑफिशियल स्टाफ है तो हम उनको सैलरीज वगैरह पे कर रहे हैं, तो वो सब क्या है, वो मॉनेटरी की फॉर्म में हो रहा है, मनी की फॉर्म में हो रहा है, तो इसलिए वो सभी की सभी लागतें मौद्रिक लागतें कहलाई जाएँगी। ठीक है, अब देखो यहाँ पर मेरा आज का सेशन कंप्लीट है, यहाँ तक का मैंने आज का टॉपिक कवर करना था, लेकिन एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन मैं आपसे जरूर करना चाहूंगी। देखो हमने कौन-कौन से डिफरेंट रूप पढ़े, फॉर्म पढ़े। हमने सबसे पहले एक पढ़ा था Real Cost, फिर मैंने आपको हिंट दिया Opportunity cost के बारे में बताया, ठीक है, फिर हमने एक्सप्लिसिट देखी, फिर हमने इम्प्लिसिट देखी, और फिर उसके बाद अभी-अभी हमने Monetary Cost देखी। देखो हम इसे, इसे, इसे और इसे, यानी कि इन चारों को जो रियल के अलावा हमने पढ़ी हैं, इन सभी को हम मेजर कर सकते हैं, इन सभी को हम मेजर कर सकते हैं, तो दीज ऑल आर मेजरेबल, ठीक है। लेकिन Real Cost, पेन को, डिस्कम्फर्ट को क्या हम मेजर कर सकते हैं, माप सकते हैं कि ए को इतना पेन हुआ, बी को इतना पेन हुआ? नहीं मेजर कर सकते ना। तो this is very very important, ये आपके लिए समझना, याद रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार वन मार्क्स में ही सही या ट्रू फॉल्स की फॉर्म में ही सही ये क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है कि वो कौन सी कॉस्ट है जिसे हम मेजर नहीं कर सकते हैं, तो वो फॉर्म कौन सी होती है, रियल फॉर्म होती है, मतलब Real Cost होती है। अदरवाइज बाकी जितनी भी हैं हम उन्हें मॉनेटरी फॉर्म में या न्यूमेरिकल फिगर्स की फॉर्म में मेजर कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आज का ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा और समझ भी आया होगा। Thank you so much for watching. Kindly subscribe the channel अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। Share the videos, like the videos, do comments also. Thank you so much once again and have a nice day.